गुड इवनिंग एवरीवन आज का हमारा टॉपिक है tissues पुराने टॉपिक में मैंने जैसे पिछली वीडियो में मैंने आपको सेल्स पढ़ाया था। सो, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं tissue tissue क्या होते हैं? tissues होते हैं कि जब बहुत सारे सेल बंडल करें बंडल मीन्स कि अपने सारे मिलके मिक्स होके एक ग्रुप बनाएँ। जब वो ग्रुप बनाते हैं सारे सेल्स तो हम उनको tissues बोलते हैं। सारे सेल्स एक दूसरे के साथ ग्रुप बनाएँगे और ग्रुप बनाने के बाद वहाँ पे tissues बन जाएँगे। tissues जो हैं हम क्लासीफाई करते हैं उनकी साइज़, शेप, फंक्शन सेल्स के, ठीक है। और देखा जाए तो फोर मेन टाइप्स के सेल्स होते हैं, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, nervous tissue. और ये सारे जो tissues हैं, टाइप टाइप है tissues की, ये सारे ग्रुप करके एलिमेंट्री tissue बनाते हैं। अब आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरा पूरा क्लियर कर दूंगी कि epithelial tissue क्या होता है, उसका क्या क्या टाइप्स हैं, ये सारा मैं क्लियर कर दूंगी उसमें। लेकिन आज मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता रही हूँ कि epithelial tissue क्या होती है। Epithelial tissue क्या करती है कि कवरिंग और लाइनिंग होती है, बाहर सरफेस के बाहर होती है, ये हमारे बॉडी के सरफेस के बाहर होती है। उस वो जो कवरिंग होती है उस कवरिंग को हम epithelial tissue बोलते हैं, ठीक है। और अगर इसके फंक्शंस की बात करें तो फंक्शन है इसका प्रोटेक्शन। देखो अब कवरिंग है वो बाहर, तो ऑब्वियस है कि वो प्रोटेक्शन करेगी। कोई भी कवरिंग होती है, कोई भी लाइनिंग होती है, तो वो क्या करती है, प्रोटेक्शन करती है, उसको टूटने नहीं देती है। एक्सक्रीशन करती है। एक्सक्रीशन में ये सेकंड इसका फंक्शन आ गया एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन इसलिए करेगी कि कोई भी गंदा मटेरियल है, कोई भी वेस्ट प्रोडक्ट है, तो वो उसको बाहर रिलीज कर देगी। और थर्ड की बात करें तो एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्ब करेगी वो बहुत सारे चीज़ों को, कोई बहुत सारे मॉइस्चर्स को। अब हम चलते हैं सेकंड टाइप पे, connective tissue. Connective tissue क्या होता है? ये जब एक दूसरे के साथ बाइंड करते हैं या कनेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, डिफरेंट पार्ट ऑफ ऑर्गन्स, अलग अलग पार्ट ऑर्गन्स के जब एक दूसरे के साथ बाइंड करें या फिर एक दूसरे के साथ कनेक्ट करें, उनको हम Connective tissue बोलते हैं। और अब इसके फंक्शन की बात करें तो ये हेल्प करती है बाइंडिंग में। बाइंडिंग मतलब कि कनेक्शन बनाते हैं ये, ठीक है। सेकंड इसका फंक्शन है वो है सपोर्टिंग द सेल, सपोर्ट करते हैं सेल्स को, ठीक है। अब सपोर्ट कैसे करेंगे? अगर वो एक दूसरे के साथ बाइंड करेंगे तो ऑब्वियस है वो सपोर्ट करेंगे, तो ये चीज़ है। अब हम चलते हैं muscular tissue में। अब इसका सीधे से नाम ही पता चल रहा है, मस्कुलर। मस्कुलर मतलब मसल्स, मसल वाले tissue. Muscular tissue मतलब मसल के tissue, ठीक है।
अब ये क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन ऑफ मसल। मसल को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट इस तरीके से होगा और रिलैक्स इस तरीके से होगा, ऐसे कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन ऑफ मसल। मसल की कॉन्ट्रैक्शन करते हैं और उसकी रिलैक्सेशन करते हैं, ये muscular tissue उसमें हेल्प करेंगे। और अब इसकी फंक्शंस की बात करें तो ये क्या करते हैं कि मेंटेन करते हैं हमारे पॉस्चर को, हमारे tissues जो हैं ये मेंटेन करेंगे पॉस्चर को, मसल्स के पॉस्चर को, ठीक है। और मसल के पॉस्चर को करेंगे तो फिर ये हमारी बॉडी में हेल्प करेंगे, ये चीज़ आई। अब सेकंड की बात करें तो लोकोमोशन में ये हेल्प करेंगे। थर्ड है बॉडी सपोर्ट। बॉडी सपोर्ट वही चीज़ आ गई कि अगर ये मेंटेन करेंगे हमारे पॉस्चर को, that means कि ये हमारी बॉडी को सपोर्ट भी करेंगे। अब हम चलते हैं फोर्थ पे, Nervous tissue. अब नर्वस से आपको सीधे पता चल रहा है कि नर्वस सिस्टम के साथ ही इसका कुछ रिलेशन होगा, ठीक है। क्या है कि कोई भी चीज़ जब आपको रिलेशन शो करवाती है तो आपको पता चलता है कि हाँ ये इसके साथ इसका कुछ रिलेशन का है, कुछ रिलेट रिलेट कर रही है ये टर्म, ठीक है। जैसे Nervous tissue है, ये नर्वस सिस्टम के साथ रिलेट कर रहे हैं, तो इसका क्या काम होता है, nervous tissues are help in make up the nervous system, ये नर्वस सिस्टम को बनाने में हेल्प करते हैं, ओके। अब इसके फंक्शंस की बात करें तो ये क्या करते हैं, सेंडिंग, रिसीविंग और प्रोसेस करते हैं हमारे इनपुट्स को, हमारे सेंसरी इनपुट्स की में हेल्प करते हैं। सेंसरी मीन्स कि हमारे जो माइंड के कुछ हो गए, कोई कोई भी चीज़ है, जैसे कोई मैसेज देना हो माइंड को, ठीक है। अब जैसे मेरे हाथ में मक्खी बैठ जाए तो मैं, मेरे को कहाँ से आएगा ये कि मैं इसको उड़ाऊँ, मेरे को दिमाग में आएगा, मेरे माइंड में आएगा, मेरी जो सेंस सेंसरी प्रोसेसिंग है वहाँ से आएगा कि तेरे ऊपर मक्खी बैठे और इसको उड़ा, तो ये चीज़ है। इसलिए हमारे Nervous tissue जो हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं हमारे नर्वस सिस्टम के लिए, ठीक है। और हम नेक्स्ट वीडियो में हम चलेंगे, आपको बताऊंगी Epithelial tissue क्या होती है, ठीक है, उसकी क्या क्या टाइप्स हैं, Connective tissue क्या होती है, उसकी क्या क्या टाइप्स हैं, उसकी क्या क्या फंक्शंस है। वैसे इस वीडियो मैंने आपको कवर कर दिया हुआ है, बट आपको डिटेल में भी मैं इसको पढ़ाऊंगी ताकि आपको थोड़ी और ज़्यादा हेल्प मिल जाए। और मेन जो है ये हमारा Connective tissue है, बहुत मेन है ये, तो थोड़ा ध्यान रखो कि Connective tissue अच्छे से समझना, अच्छे से पढ़ना। And thank you watching my video and please share करो, लाइक करो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। Thank you.